हेलो एवरीवन, जैसा कि आप लोगों को पता है 2013 में पढ़ाना शुरू किया था जनवरी, और अभी है जून 2021। मेरे को साढ़े आठ साल हो गया पढ़ाते हुए और फॉर्चुनेटली मेरे को बहुत सारे अच्छे लोग को पढ़ाने का मौका मिला। पर पिछले साढ़े आठ साल में एक जो कॉमन प्रॉब्लम जो हम देखा मैक्सिमम स्टूडेंट जो फेस करते थे, जो आके मेरे से पूछते थे कि भैया आप एक बात बताइए, एक सब्जेक्ट है ओल्ड सिलेबस में आईटीएसएम, न्यू सिलेबस में EISSM, भैया बताइए EISSM सब्जेक्ट को कैसे पढ़ा जाए। और वर्स्ट पार्ट, मेरे पास स्टूडेंट के हर क्वेरी का आंसर रहता था, अनफॉर्चुनेटली इस क्वेश्चन का आंसर मेरे पास भी नहीं रहता था कि EISSM कैसे पढ़ा जाए। क्योंकि जब हम लोग पढ़ते थे आईटीएसएम उस समय हुआ करता था, तो यकीन मानो मेरे को भी कुछ खास समझ में आता नहीं था कि कैसे पढ़ा जाए, अप्रोच क्या होना चाहिए मेरे को समझ नहीं आता था। तब ये बहुत बड़ा समस्या था। और इनफैक्ट ये ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जो बड़ा डिफरेंस क्रिएट कर देता है। मतलब अभी जब रिजल्ट आता है हम लोग देखते हैं कि अनफॉर्चुनेटली किसी का ग्रुप टू नहीं हो पाता है, तो उसमें देखते हैं मैक्सिमम लोग का जो ग्रुप टू नहीं हो पाता उसमें EISSM में उनका 40 से कम आके रह जाता है। अब ये प्रॉब्लम तो था, पर ऑब्जेक्टिव यही है कि मैक्सिमम लोग बोथ ग्रुप साथ में पास करें, अच्छे मार्क्स के साथ पास करें। तो क्वेश्चन उठता है फिर इसका क्या किया जाए। तब हम, और जैसा कि आप लोग सब जानते ही हैं, जो मयंक सर है, हम और मयंक सर एक बार ऐसे ही बैठ के डिस्कस कर रहे थे कि यार EISSM का करे क्या। तब मेरे को ध्यान आया कि वो जब अपने एग्जाम दिए थे नवंबर 2015 में, उस समय उनका बड़ा अच्छा मार्क्स आया था, उनका सेवेंटीज में आया था स्कोर, जिस समय एमसीक्यू नहीं हुआ करता था। तो हम, मैंने सर को रिक्वेस्ट किया, बोला आप एक काम करो ना, स्टूडेंट के भलाई के लिए आईसीएआई का जो स्टडी मैट है, देखो वैसे तो अच्छा है, पर वो 800 पेज का है। अब 800 पेज का स्टडी मैट अगर कोई पढ़ना शुरू करे तो चलो एक बार पढ़ भी लेगा, पर उसको रिवीजन कैसे करे, स्टूडेंट को कैसे पता चले कौन सा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कौन सा कीवर्ड्स है, कौन सा चीज को ज्यादा इंपॉर्टेंस के साथ पढ़ना है, किस चीज को थोड़ा रीड करके छोड़ना है, तो बड़ा मुश्किल होता है उनको करने में। तो मैंने उनको रिक्वेस्ट किया कि आप एक काम करो ना, आप प्लीज स्टूडेंट के भलाई के लिए एक अच्छा बुक डिजाइन कर दो। तो ये बहुत मेहनत करने के बाद उन्होंने पहले वो बहुत सोच विचार किए करे ना करे, पर फाइनली उन्होंने डिसाइड किया कि चलो ये काम हम लोग करेंगे। अब जो जनवरी 2021 जो लेटेस्ट एडिशन है स्टडी मटेरियल जो सीए इंस्टीट्यूट ने इशू किया, एग्जैक्ट उसी के बेस पे उन्होंने अपना स्टडी मटेरियल पूरा बनाया। स्टडी मटेरियल को बनाने में तीन महीना लगा। अभी मैं आपको दिखाऊंगा उनका स्टडी मटेरियल जो उन्होंने डेवलप किया, 800 पेज को कन्वर्ट किया है अराउंड 480 490 पेजेस में। तो जो 40% जो उतना रेलेवेंट पोर्शन नहीं था उसको हटा के मल्टी कलर्ड बुक पूरे फ्लो चार्ट के फॉर्म में, पूरा डायग्रामेटिक वे में, हेडिंग्स को हाईलाइट करते हुए, कीवर्ड्स को हाईलाइट करते हुए उन्होंने बनाया। और जब ये बनाई दिया तो फिर बोला कि आप इतना अच्छा बुक बना दिए हैं तो क्यों ना आप इसका वीडियो भी रिकॉर्ड कर दो। तो इस तरीका से EISSM फाइनली हम लोग आज के दिन लॉन्च कर रहे हैं। अब कुछ लोग बोलेंगे हाँ चलो ठीक है, मैक्सिमम लोग तो ऐसे सुने हुए हैं कौन है मयंक सर। अब जो लोग नहीं जानते मैं उनके बारे में एक बार बताना चाहूंगा।
आ, उनका ब्रीफ प्रोफाइल आपके स्क्रीन के सामने। CA Mayank Saraf, CA IPCC जो आज इंटरमीडिएट है वो उस समय सीए आईपीसीसी हुआ करता था, उसमें उनका ऑल इंडिया रैंक टेन आया है और जो सब्जेक्ट वो पढ़ाने वाले हैं उसमें उनका सेवेंटीज में स्कोर आया हुआ है। अगला सीए फाइनल में all India rank 47, Saint Xavier's college से पढ़े हुए हैं और उसमें गोल्ड मेडलिस्ट। इसके अलावा सीएफए लेवल थ्री क्लियर किया हुआ है और अब उनको पढ़ाते हुए भी एक साल से ऊपर हो गया। जो लोग फाउंडेशन पिछले साल हम लोग से पढ़े थे वो जानते हैं, सीएमए इंटर में ओएमएसएम में बहुत सारे स्टूडेंट उनसे अभी पढ़ रहे हैं। तो एनीवेज अब उनको एक साल से ऊपर हो गया पढ़ाते हुए, तो CA mayank saraf. अब जैसा कि मैंने आपको बताया कि बुक को बनाने में बड़ा मेहनत किया गया था, तो मैं आपको बुक का एक ग्लिम्स दिखाना चाहूंगा कि किस तरीके से बुक को डिजाइन किया गया है। आपको अपने आप समझ में आएगा इसमें कितना एफर्ट गया है। अगर आप देखो तो ये वैसे ये बुक का हम लोग का ये बुक आप लोग को मिलेगा। आ, ये पोर्शन EIS का है, एसएम का बुक भी प्रिंट में गया हुआ है, वो एनीवेज कुछ दिन में कुछ देर में आ जाएगा। तो ये EIS का बुक है। मैं आपको एक बार इसका सॉफ्ट कॉपी रन थ्रू करवाता हूँ। ये इंडेक्स पांच चैप्टर। अब जैसा कि आप देखोगे जो चैप्टर वन है, तो अगर आप अपने स्टडी मटेरियल के साथ कंपेयर करो तो स्टडी मटेरियल में बस खाली ब्लैक एंड व्हाइट में बहुत कुछ लिखा हुआ है, जिसको पूरा एफर्ट लगा के जो कीवर्ड है अगर आप लोग देखो उसको हाईलाइट करते हुए, हर चीज को टेबुलर फॉर्म में प्रेजेंट करते हुए इस तरीके से पूरा का पूरा प्रेजेंट किया गया है। और जब उन्होंने अपना लेक्चर भी रिकॉर्ड किया तो स्पेशली इस चीज पे एम्फेसाइज किया गया है कि एग्जाम में जो रेलेवेंट रहे, एग्जाम में जो कीवर्ड दिखना है वो पूरा का पूरा हाईलाइट हो जाए। तो पूरे के पूरे बुक को बनाने में उस तरीके से डिजाइन किया गया है, आप लोग जैसा देख पा रहे हो। मल्टी कलर्ड बुक, हेडिंग्स को अलग से आपको दिखते ही समझ में आएगा क्या है, अंदर में क्या पढ़ना है उसके लिए कीवर्ड्स को बोल्ड किया हुआ है। इस तरीके से पूरे के पूरे बुक को डिजाइन किया गया है, पूरा चार्ट फॉर्म में, टेबुलर फॉर्म में, कीवर्ड्स को हाईलाइट करते हुए सब कुछ। तो एनीवेज ये बहुत ही हरक्यूलियन टास्क था। और जनवरी 21 का स्टडी मटेरियल जो फरवरी में रिलीज हुआ, तो उसके बाद उनको तीन महीना लगा ये काम करने में, और फाइनली अभी रिकॉर्ड लेक्चर्स का रिकॉर्डिंग काफी हो भी गया और अभी भी वो इन प्रोग्रेस है। अब एक काम करते हैं, अब जो आगे का फर्दर डिस्कशन है कि यहाँ इस सब्जेक्ट को कैसे प्रोसीड किया जाए, आ, क्लास का शेड्यूल क्या रहेगा, कितना नंबर ऑफ क्लासेस है, किस तरीके से आपको को वीडियो लेक्चर्स मिलेगा, उसके लिए मैं एक काम करता हूँ, मयंक सर को इन्वाइट करता हूँ। सर
हेलो एवरीवन, तो जैसा कि रंजन सर ने आपको दिखाया बुक, तो पहले मैं एक बार बुक का आपको एक ब्रीफ आइडिया देता हूँ कि क्या चीज सोच के ये बुक डिजाइन किया गया है। जैसे जब मैं भी पढ़ता था और जब आजकल जब हम लोग फाउंडेशन में भी देखते हैं, सीएमए में भी देखते हैं, तो उसमें क्या होता है कि लोग रिवीजन कहाँ से करें, उनका ये क्वेश्चन होता है। सेम बुक से करे या इसका कोई और समराइज्ड वर्जन होगा, ये बड़ा एक बहुत रेलिवेंट क्वेश्चन होता है। तो जब हम लोग पढ़ते थे तो हम लोग एक ही बुक से पढ़ते थे, because मेरा ये हमेशा से मानना रहा है कि हमारा जो मेमोरी है, जो ब्रेन मेमोरी चलता है, वो एक पिक्टोरियल फॉर्म में चलता है। तो अगर आप एक ही बुक सपोज करो आपने एक बुक से क्लास किया है या उसी को फॉलो करके पढ़ा है, तो वो ऑलरेडी आपके दिमाग में एक इमेज फॉर्म में बन चुका है। अब अगर आप दूसरे बुक से रिवाइज कर रहे हो, so that means your you are disrupting that memory. So last में जाके केओस होने का बहुत चांस बढ़ जाता है। तो उससे क्या होता है, एंड उसके ये तो एक, एक पोर्शन था। दूसरा पोर्शन होता है कि ये भी बात सच है कि आप रिवीजन करें वही बड़े बड़े बुक से, तो उसमें भी टाइम लगता है। सो ये दोनों चीज को कंबाइन करके मैंने क्या किया इसमें, ये पूरा पूरा अटेम्प्ट रहा है। जैसे सपोज करो ये जो है, अब सपोज करो आपको ये टॉपिक पढ़ना है, risk and its management, let's say. अब ये बुक जब, ये टॉपिक जब हम फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हैं तो नेचुरल बात है एवरी सब कुछ हम पढ़ेंगे और अच्छे से डिटेल में पढ़ेंगे, सो ठीक है, सब कुछ आराम से पढ़ सकते हैं। अब जब एक महीना हो गया, दो महीना हो गया, तीन महीना हो गया, whenever we want to revise, तो हम क्या करेंगे, पढ़ा रिस्क, रिस्क वर्ड समझ में आया रिस्क क्या है। अब just potential harm when a threat exploits a vulnerability, ये बस वर्ड्स पे फोकस किया और एक क्विक रिवीजन चलते चलेगा। So first set, first time पढ़ने का पूरा बुक, जिसमें ऑलरेडी मैंने ट्राई किया, कंटेंट को काफी कंसाइज किया, क्रिस्प किया, जो रेलेवेंट पोर्शन है वो रखा। उसके बाद जो जब आप सेकेंड टाइम रिवाइज करोगे तो then you will focus on the keywords, जो कीवर्ड्स है बोल्ड पॉइंट्स किए हुए हैं। अगर आप देखोगे लेफ्ट साइड में सब आ, ये अलग कलर से लिखे हुए हैं। इनफैक्ट ये तो टॉपिक्स है, जैसे ये सपोज करो बिजनेस रिस्क करके एक टॉपिक आया, अब इसमें क्वेश्चन आएगा discuss various types of business risks, तो उसमें आपको जो लेफ्ट वाला आपको अलग कलर से कॉलम दिख रहा है that is जो हेड पॉइंट्स बनेंगे। जैसा हम करते हैं थ्योरी में, पहला इंपॉर्टेंट होगा हेड पॉइंट्स, उस पे मैक्सिमम मार्क्स एलोकेटेड होता है। But again to do well in the exams, वो एस करने के लिए हम लोग को अंदर के कीवर्ड्स भी मालूम होने चाहिए। सो, वहां पे आ जाते हैं ये बोल्ड किए हुए वर्ड्स, राइट। सो ये आपका सेकेंड रिवीजन में बहुत हेल्प करेगा। और रहा बात एक थर्ड रिवीजन का, जो हम लोग को बहुत क्रिस्प और कंसाइज मैनर में करना होगा, one, one and half hours में पर चैप्टर, वो आप मुझ पर छोड़ दो, वो मैं इंश्योर कर लूंगा रिवीजन वीडियोस बना के यही बुक से। अगेन बुक कभी भी चेंज नहीं होगा, एग्जाम के एक दिन पहले वो जो डेढ़ दिन का टाइम रहेगा, आपको EIS और SM दोनों पढ़ के जाना है, वो डेढ़ दिन में भी आप यही बुक से करोगे। और ये पूरा इंश्योर किया गया है, फुल एफर्ट पूरे प्लानिंग के साथ ये डिजाइन किया गया कि वो डेढ़ दिन में भी आराम से आप इसको कर पाओगे कंफर्टेबली। सो इस तरह का मैंने बुक डिजाइन किया है।
आ, ये बात बहुत ही रेलेवेंट कहा मयंक सर ने आ, कि जनरली होता क्या है ना, आ, काफ़ी लोग एक बुक को मेन बुक बनाते हैं जिससे पहली बार पढ़ते हैं, फिर सेकंड टाइम एक रिवीजन बुक में चले जाते हैं, थर्ड टाइम एक समरी बुक में चले जाते हैं। तो इवेंचुअली जो सही कहा कि जो मेन बुक्स में जिसमें हम लोग इतना टाइम डिवोट किए हैं, फाइनली पता चला उससे पढ़ ही नहीं रहे हैं, तो, तो पूरा टाइम वेस्ट हो गया।
अब देखो CA Inter के अंदर में सिलेबस बड़ा है, टाइम बड़ा कम है, तो यहाँ पे ना 25 बुक करने का फायदा नहीं है, चाहे तो हम लोग भी 25 बुक बना, बना कर दे सकते हैं। जो एक मेन बुक है उसी को बार बार देखेंगे, वो एक इमेज की तरह माइंड में छपता है, और उसी को अगर बार बार पढ़ेंगे तो एग्जाम के अंदर में वो तुरंत ध्यान आएगा, हाँ चलो इस पेज में बात वहां पे लिखा हुआ था। हाँ सर, एक क्वेश्चन था, जैसे मैंने भी लास्ट ईयर कॉस्ट FM का पूरा रिविजन बनाया था जो स्टूडेंट के लिए काफी हेल्पफुल था कि एक डेढ़ घंटा पढ़ा, पूरा का पूरा चैप्टर रिवाइज हो गया। तो EIS में भी जैसे 5 चैप्टर है, ऐसे में 8 चैप्टर है, तो ऐसा आपका भी कुछ प्लान है कि डेढ़ दो घंटे में हर एक चैप्टर को रिवाइज कर पाए इसी बुक के बेस पे?
बिल्कुल, तो लाइक ये वाला चीज को कवर करते हुए अब इसमें क्या किया, जब हम क्लासेस आप, आप जब देखोगे क्लासेस तो उसमें भी ऐसा है कि एक बार पढ़ना तो काफी नहीं है, तो इसलिए जब हम क्लास करेंगे, मैंने हर क्लास के एंड में ऐसा ही कुछ बोला है कि आज का जो क्लास है आपको ये जो टॉपिक्स है, जस्ट the head points, ये जो लेफ्ट वाले रेड पॉइंट्स हो गए, और सिर्फ वर्ड्स जो अंदर के बोल्ड किए हुए वर्ड्स है, ये, ये आपको एक बार पढ़ना है। और अगर सपोज करो the class is of one and half hours, आपको वो वन एंड हाफ आवर्स को बस एक समराइज करना है अपने, अपने आप एक बार, वो करने में सिर्फ और सिर्फ दस मिनट लगेगा क्योंकि जस्ट आपने पढ़ा है। और फिर जब आप नेक्स्ट क्लास चालू करोगे तो आप मेरे साथ रिवाइज करोगे, और कैसे रिवाइज करना है ये भी मैंने क्लास में बताया है, जोर से बोल बोल के करना है, मन में कुछ नहीं करना है, जोर से एकदम बोल के करना है। तो ऑटोमेटिकली क्या होगा, क्लास करते करते सेवेंटी परसेंट वर्क is done. अब रहा बात थर्टी परसेंट, वो क्या कि जब क्लास तो कर लिया, अब होगा ऐसा कि फर्स्ट चैप्टर किया बहुत अच्छे से होगा क्योंकि वो हम लोग टाइम ऑटोमेटिकली दे देते हैं। टुवर्ड्स the end जाते जाते ऐसा होता है कि इतना सब पढ़ लिया, अब उसको कैसे समेटे, वो एक बड़ा चैलेंज आता है। तो उसके लिए क्या किया जाएगा, टाइम टू टाइम पे मैं ऑलरेडी मच बिफोर आप सिलेबस खत्म करो, ऑलरेडी मैं यूट्यूब पे वन, वन एंड हाफ आवर्स का एक टारगेट रहेगा, और हर एक चैप्टर, जैसा मैंने बोला वो मुझ पर छोड़ दो, हर एक चैप्टर यूट्यूब पे अपलोड किया हुआ रहेगा। तो लेट से आपका तीन चैप्टर हो गया, मन नहीं कर रहा अभी क्लास करने का, पहले का कुछ रिवाइज करना है, यूट्यूब खोला, बुक खोला, वन, वन एंड हाफ आवर्स आराम से सुन लो, आराम से सुन लो और बस बोलते रहो। क्या बोलना है ऑटोमेटिकली आपके सामने रहेगा, आप जब देखोगे आपको सब समझ आ जाएगा। लेफ्ट वाला जो ये अलग कलर से पॉइंट्स है वो बोलना है, और ये जो बोल्ड किए हुए वर्ड्स है उसको आप जब बोलते हुए चलोगे ऑटोमेटिकली आपका रिवीजन भी होता रहेगा।
आ, सर अब आप बताइए किस अभी तक कितना कुल मिला के लेक्चर्स है, टोटल ड्यूरेशन क्या है, कितना रिकॉर्डिंग हो गया, जो स्टूडेंट करना चाहे उनको किस तरीके से दिया जाएगा, आप एक बार प्लीज शेड्यूल को एक्सप्लेन करो।
हाँ, तो जैसा कि सर ने बोला, जनवरी में जो नया सिलेबस स्टडी मटेरियल आया उसी के बेसिस पे EIS भी बना हुआ है, स्टडी मटेरियल जो हम लोग ने बनाया, एंड SM भी उसी के बेसिस पे बना हुआ है। तो इसमें कुछ अमेंडमेंट या कुछ नहीं है, because all of this is एकदम जो लेटेस्ट स्टडी मटेरियल आया हुआ है, सो उसी के बेसिस पे रिकॉर्डिंग्स है।
सो, अभी तक अभी तक जब आप एडमिशन लोगे, हम लोग ट्वेल्थ से ट्वेल्थ से सारा एलोकेशंस और बुक डिस्पैच चालू कर देंगे। ट्वेल्थ से वील टेक एडमिशंस। तो उसमें क्या होगा, उसमें आपको 25 क्लासेस EIS के, पहले हम EIS पे फोकस करेंगे। अगेन वाई EIS पहले, ये अगर किसी का क्वेश्चन हो सकता है तो EIS इसीलिए बिकॉज सिलेबस अगर आप देखोगे EIS बड़ा है, SM छोटा है, ये सब बोलते हैं, बट वेटेज सेम है। बट मैं आपको एक और चीज बोलता हूं, EIS is more scoring. EIS technical subject है, पढ़ने में टाइम लगेगा, बट आपको मार्क्स फुल मिलने का चांस रहता है EIS में। SM में हमारा टेंडेंसी होता है, हम management, principles of management college में पढ़ते हैं, कॉमर्स हर जगह पढ़ते हैं, तो उसमें टेंडेंसी होता है कि हम अपना वर्ड्स में लिख देंगे सब कुछ, तो नेचुरल बात है मार्क्स उतना नहीं मिल पाता है। सो इसीलिए EIS पे हम शुरू में फोकस करेंगे, और EIS एक बार हो गया तो SM उस कॉन्फिडेंस में अपने आप निकल जाता है, राइट। तो पहले इसलिए EIS फोकस होगा। So 25 classes have already been recorded, जो आपको 12 जून से एलोकेट होना स्टार्ट हो जाएगा जैसे जैसे आप लोगे। उसके बाद, उसके बाद टारगेट रहेगा 25 जून। 25 जून तक आपको कंप्लीट पूरा पूरा EIS का रिकॉर्डिंग्स मिल जाएगा। और टोटल EIS में है 45 लेक्चर्स। टोटल EIS में 45 लेक्चर्स है। Every lecture is around one and half hours each, right. उसमें ये पूरा जो बुक है वो कवर हो जाएगा इन 45 लेक्चर्स, और ये पूरा 45 आपको 25 जून तक मिल चुका होगा। अब एक क्वेश्चन ये आ सकता है कि क्या अभी 25 मिलेगा और सीधे 25 जून को जाके रिमेनिंग 20 मिलेगा? नहीं, एवरी 3 डेज में, मतलब वीकली ट्वाइस आप समझ लो, हम लोग लेक्चर्स को अपलोड करते जाएंगे। तो ऐसा नहीं होगा कि 25 जून को अचानक से आपको 20 लेक्चर्स को करने मिले, वैसा बिल्कुल नहीं होगा। वीकली ट्वाइस हम लोग लेक्चर्स अपडेट कर देंगे, सो आप मेरे साथ साथ पढ़ पाओगे। यहाँ हम लोग रिकॉर्ड करके अपलोड करते रहेंगे, वहां आप पढ़ते, आप, अ, साथ साथ पढ़ते पढ़ सकते हो। और जैसे 25 जून खत्म होता है, जैसा कि बोला गया, एसएम का स्टडी मटेरियल प्रिंट में गया है। एक बार लॉकडाउन थोड़ा अपलिफ्ट हो जाए 15 जून के बाद, वो उसके बाद प्रिंट होके आ जाना चाहिए। सो 25 जून को हम लोग एसएम भी डिस्पैच करना शुरू कर देंगे, right. And by 22 July, again ये बहुत कंजर्वेटिव टारगेट है ड्यू टू कंटिजेंसीज, अभी ऐसा कंटिजेंट माहौल होके रखा है, सो उसको इनकॉर्पोरेट करके ही हमने ये प्लान बनाया है। 22 जुलाई को आपको वर्स्ट केस सारा एसएम का लेक्चर्स मिल जाएगा। अगेन वो भी वीकली ट्वाइस अपलोड होता रहेगा। सो ऐसा नहीं होगा कि 22 को जाके आपको सब लेक्चर्स मिले और एसएम में आपको मिलेंगे 20 लेक्चर्स। एसएम छोटा है, 20 लेक्चर्स में हम सारा चैप्टर्स कवर कर लेंगे, राइट। और वो भी one and half hours each lecture होगा, सो 32 आवर्स अराउंड।
यानी इन शॉर्ट कुल मिला के 65 लेक्चर्स अराउंड 100 आवर, जिसमें 45 लेक्चर्स EIS का है, जिसमें 25 लेक्चर आप लोग को 12 तारीख को ही मिल जाएगा। और उसके बाद आ, उनको अराउंड 13 डेज लगेगा बाकी रिकॉर्ड करने में, तो 13 डेज में आपको 25 लेक्चर आराम से कर पाएंगे। तो जब तक होगा तब तक आपका पूरा EIS रेडी हो जाएगा और उसके बाद SM करना है। सो, एक और चीज़ ऐसा है ना कि जैसे देखो EISSM जो सब्जेक्ट है आ, है 100 मार्क का, अकाउंट्स भी 100 मार्क का है, कॉस्ट भी 100 मार्क का है, पर प्रॉब्लम ये ना मैक्सिमम स्टूडेंट लोग जो प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है या इनफैक्ट लॉ ऑडिट भी है उसमें पूरा का पूरा अच्छा खासा टाइम डिवोट करते हैं कि हाँ चलो इसमें अच्छा मार्क्स आना है। पर ध्यान देना अगर वो 100 नंबर का है ये भी 100 नंबर का है, और अगर ये 100 मार्क का है तो ये भी हमारा टाइम चाहता है, ये भी इसको भी पूरा टाइम देना बनता है, इसीलिए इसको इज्जत से पढ़ना। यकीन मानो इस तरह का सब्जेक्ट जो मैक्सिमम लोग नेग्लेक्ट करते हैं उसमें अगर अच्छा स्कोर आ गया तो ग्रुप 2 आराम से क्लियर करवाएगा, जो रैंक का सोचा है उसका रैंक अच्छा आएगा, और एनीवेज इसमें क्लियर तो करना बेसिक ऑब्जेक्टिव है ही। सो, बहुत ही एफर्ट के साथ ये बुक बनाया गया है, मल्टी कलर्ड बुक है, बहुत ही इजीली रिटेन होगा और बेस्ट पार्ट है इसका हर एक चैप्टर का रिवीजन लेक्चर्स भी अपलोड किया जाएगा ताकि एग्जाम के एक दिन पहले आप लोगों को रिवाइज करने में कोई प्रॉब्लम नहीं हो। इसके अलावा कोई भी क्वेरी रहे आप लोग आराम से हम लोग को मेल कर सकते हैं। अब रहा बात Fees structure क्या रहेगा, तो एनीवेज वो हम लोग के आ, इस यूट्यूब वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप लोग का डाला हुआ रहेगा। कोई भी अगर मेरे से कॉस्ट या FM में ऑलरेडी कुछ पढ़ा हुआ है तो वो EISSM lectures को अवेल कर सकता है at a fees of 5200 only, 5200 में वो आराम से ले सकता है। और ये अदर कॉम्बो पैकेजेस ये सब आप देख सकते हैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर में। आपको अगर एडमिशन लेना हो आपको कुछ नहीं करना, बस ये मेल आईडी जो आपको दिख रहा है ranjanperiwalclasses15@gmail.com, उसमें मेल करना। कोई भी क्वेरी रहे अगर आपको बात करना है इधर मेरे से या मयंक सर से इसके बारे में, आप मेल करना, अपना कॉन्टैक्ट नंबर देके हम लोग आपको कॉन्टैक्ट करेंगे।
तुरंत।
Thank you so much. अब हम श्योर है अब आप लोग का जो EISSM का बहुत बड़ा प्रॉब्लम था वो हम लोग फाइनली रिजॉल्व कर देंगे। अब हम लोग सीधा मिलते हैं आप लोग से आराम से, बीच बीच में सेशन लेकर आप लोग से इंटरेक्ट करते रहेंगे। Thank you so much.
Bye bye.